Hello guys, welcome back. तो गाइस, आज के इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं Optitex viewer and Optitex runway viewer software के बारे में कि कंपनी ने इन दोनों सॉफ्टवेयर को क्यों बनाया है और इनके इस्तेमाल से हम अपने कौन से काम को आसान बना सकते हैं। तो गाइस, बहुत से लोग इसका कोई इस्तेमाल नहीं करते हैं और कारण इसका ये है कि यह किस लिए बनाया गया है उनको पता ही नहीं है। लेकिन यह वीडियो मुझे बनाना इसलिए ज़रूरी लगा क्योंकि जिस तरह से ओपीटेक्स का मार्कर सॉफ्टवेयर है जिसे हम सब लोग अच्छे से जानते हैं और इस्तेमाल करते हैं, ठीक इसी तरह Optitex viewer and Optitex runway viewer भी हैं जो पीडीएस के इंस्टॉल होते ही यह भी इंस्टॉल हो जाते हैं। इसलिए मुझे आपको यह जानकारी देना ज़रूरी लगा। वैसे ओपीटेक्स का लेटेस्ट 2022 का फुल सेटअप लेने पर आठ सॉफ्टवेयर हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाते हैं, जिनका नाम कुछ इस तरह से है: Optitex PDS, Optitex marker, Optitex viewer, Optitex runway viewer, Optitex cut plan, Optitex 3D review, Optitex fabric meter और ओपीटेक्स अवतार। तो अभी देख पा रहे होंगे ओपीटेक्स के चार सॉफ्टवेयर हमारे स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। इनमें से आप दो सॉफ्टवेयर को तो अच्छे से जानते हैं, एक है ओपीटेक्स पीडीएस जिसमें हम पैटर्न बनाते हैं और दूसरा है ओपीटेक्स मार्कर जिसमें हम प्रोडक्शन के लिए मार्कर निकालते हैं। तो जैसे कि मैंने अभी बताया, आज हम इन दो सॉफ्टवेयर के बारे में बात करने वाले हैं जिनकी हमें अभी कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं लगती है, लेकिन आज नहीं तो कल इनका भी बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला है। तो मैं आज इस वीडियो पे यही दोनों सॉफ्टवेयर के बारे में बताने वाला हूं और मैं इनका इस्तेमाल करके भी आपको दिखाने वाला हूं। तो यह जो दो सॉफ्टवेयर हैं इनमें अभी इतने ज़्यादा फीचर नहीं हैं, इसलिए मैं इनकी फुल नॉलेज एक वीडियो में ही कंप्लीट कर दूंगा। लेकिन और आगे जब कभी कंपनी इन्हें अपडेट करेगी और भी ज़्यादा फीचर के साथ, तब हम आपको इनके नए अपडेट के बारे में वीडियो के ज़रिए ज़रूर बता देंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, पहले हम जानते हैं Optitex Viewer के बारे में कि हम इस सॉफ्टवेयर से क्या-क्या कर और देख सकते हैं। तो गाइस, पहले आप इसके नाम से ही समझ सकते हैं, इसका नाम Optitex Viewer है। ओपीटेक्स तो कंपनी का नाम हो गया, लेकिन व्यूअर का मतलब देखना। तो कुल मिलाकर यह सॉफ्टवेयर से बनाए हुए पैटर्न को हम देख सकते हैं और पैटर्न की सारी डिटेल्स भी यहाँ से देख सकते हैं। बाकी आप इस सॉफ्टवेयर से पैटर्न के अंदर किसी तरह की कोई बदलाव नहीं कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूं और फिर आगे की जानकारी कंप्लीट करते हैं। तो यह मैंने इसे डबल क्लिक करके ओपन कर लिया है।
और इसके अंदर का इंटरफेस कुछ इस तरह का है जैसा आप देख पा रहे हैं। तो इसके अंदर कुछ गिने चुने ऑप्शन दिए गए हैं। तो मैं फाइल पे जाके पहले ओपन पे क्लिक करता हूँ और एक पैटर्न कोई ले लेता हूँ। फिर आगे इससे आप क्या-क्या देख सकते हैं, कर सकते हैं, वह मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि एक फोल्डर है हमारे डेस्कटॉप पे जिसमें पैटर्न कुछ पड़े हैं, तो यहाँ से मैं एक पैटर्न पे क्लिक करता हूँ और ये ओपन हो गया है। तो आप देख सकते हैं पहली बार जब आप इस तरह से पैटर्न लाएंगे तो कुछ इस तरह का दिखाई देगा। तो अभी इसके अंदर कुछ गिने चुने ऑप्शन दिए गए हैं जो मैं स्टेप बाय स्टेप सभी का इस्तेमाल करके आपको बता देता हूँ। तो यहाँ ऊपर कॉर्नर पे फाइल लिखा हुआ है, हम इस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह के ऑप्शन ओपन हो गए हैं, जैसे कि open, open next file, open previous file, plot, plot setup, print and exit. तो सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है वह है ओपन, कंट्रोल प्लस ओ, यह शॉर्टकट की है। अगर हम इस पर दबाते हैं तो ये हमें पीसी के अंदर ले जाएगा और वहाँ पर जो भी पैटर्न का फोल्डर है वहाँ से फोल्डर के अंदर जा कर के अपना पैटर्न ले सकते हैं। और जैसे ही उस पैटर्न पे क्लिक करेंगे वह यहाँ स्क्रीन पे दिखाई देने लगेगा। तो इसका काम ये है। और अगर आप ओपन नेक्स्ट फाइल दबाते हैं तो उस फोल्डर पे जितने भी पैटर्न होंगे वह सीरियल वाइज खुलते रहेंगे। उसके नीचे है ओपन प्रीवियस फाइल, यानी जो पैटर्न आप देख चुके हैं अगर पीछे को आना है तो आप ओपन प्रीवियस फाइल पे क्लिक करेंगे तो फिर आप जिस तरह से आगे को बढ़े थे उसी तरह से देखे गए पैटर्न दोबारा से दिखाई देने लगेंगे। तो अब इसके नीचे है प्लॉट, यानी आप ओपीटेक्स पीडीएस खोलने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने यहाँ से पैटर्न को खोल लिया है तो आप यहाँ से प्लॉट निकाल सकते हैं। और उसके नीचे है प्लॉट सेटअप, यानी प्लॉटर की लेंथ विड्थ वगैरह जो सेटिंग्स होती हैं यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो अब इसके नीचे है प्रिंट। तो अगर आप ए फोर साइज़ के पेपर पे प्रिंट आउट चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। और उसके नीचे है एग्जिट, अगर आप एग्जिट करेंगे तो सॉफ्टवेयर से बाहर आ जाएंगे। तो आपने यह जान लिया कि फाइल पे क्लिक करने के बाद कितने ऑप्शन खुलते हैं और इसके अंदर से हम क्या-क्या कर सकते हैं। और उसके बगल में है डिस्प्ले। तो अब हम डिस्प्ले पे क्लिक करेंगे और देखेंगे कि डिस्प्ले के अंदर क्या-क्या है। तो डिस्प्ले पे क्लिक करने के बाद कुछ यह ऑप्शन डिस्प्ले के खुल गए हैं, जैसे कि name, point, size, stitch, dimension, symmetry, seam, fill colour, show logo placement, external segment length, internal segment length और टेक्सचर। तो अब बात करते हैं ये डिस्प्ले ऑप्शन से क्या होता है। तो जैसे नेम है तो इस पर हम टिक लगा देंगे तो क्या होगा, पीस के अंदर जो नाम लिखा हुआ है वह दिखाई देगा। पॉइंट पे टिक लगा देंगे तो जो भी पैटर्न में पॉइंट्स हैं वो दिखाई देने लगेंगे। साइज अगर क्लिक करेंगे इसमें एक टिक लग जाएगा तो क्या होगा कि जितने भी साइज है ग्रेड किया हुआ है वह दिखाई देने लगेगा।
और स्टिच है, अगर हमने थ्री डी पे पैटर्न बनाया हुआ है तो अगर जहाँ जहाँ सिलाई लगी है वह भी यहाँ पे शो होने लगेगी। तो इसी तरह से सारा कुछ पैटर्न के अंदर का देखने के लिए यहाँ डिस्प्ले पे जाना होता है और इन पे टिक लगाना होता है। तो चलिए मैं फटाफट सभी ऑप्शन पे टिक लगा देता हूँ और फिर देखते हैं कि किस तरह से हमारा पैटर्न दिखाई देता है। तो हमने नाम पर क्लिक किया और क्लिक करते ही आप देख सकते हैं जो भी पैटर्न का नेम है वह यहाँ पे दिखाई देने लगा है। उसके बाद हम डिस्प्ले पे दोबारा से क्लिक किया, पॉइंट्स पे क्लिक किया तो आप यहाँ गले के पास काफ़ी पॉइंट हैं वो दिखाई देने लगे हैं। उसके बाद हमने डिस्प्ले पे क्लिक किया, साइज़ पे क्लिक किया तो यहाँ पे कोई साइज़ नहीं दिखा रहा है, इसलिए क्योंकि यह पैटर्न ग्रेडिंग किया हुआ नहीं है, नहीं तो यहाँ पे साइज़ भी दिखाई देने लगता। इसके बाद यहाँ पे स्टिच पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ कुछ स्टिच दिखाई देने लगी हैं, क्योंकि यह थ्री डी में पैटर्न डाला गया था, वहाँ स्टिच लगाई गई थी, इसलिए कौन-कौन से सिम पे स्टिच लगी है वह यहाँ पे दिखाई देने लगा है। तो इसी तरह से बारी-बारी सभी ऑप्शन पे क्लिक करके चालू कर देना है ताकि पैटर्न के अंदर जो भी डिटेल्स है वो हमें सारी यहाँ पे दिखाई देने लगे। देखिए अभी मिरर भी नहीं ओपन था, अब ऑप्शन क्लिक करने पे मिरर भी चालू हो गया, यानी पूरा पैटर्न दिखाई देने लगा है और इसमें स्टिच भी सेलेक्ट करने पे दिखाई देने लगी हैं। उसके नीचे है सिम, हमने सिम पे क्लिक किया तो कुछ भी नहीं दिख रहा है क्योंकि हमने इसमें सिम मार्जिन दिया ही नहीं है, नहीं तो सिम मार्जिन भी दिखाई देने लगता। और अब सिम के नीचे है फिल कलर, अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह से पैटर्न हमारा दिखाई देने लगता है, जिस तरह से पीडीएस के अंदर दिखाई देता है। और उसके नीचे है शो लोगो प्लेसमेंट, तो ये थ्री डी का ऑप्शन है, अगर इसमें कोई लोगो वगैरह लगा होता तो वह भी यहाँ पे दिखाई देने लगता। तो इसके बाद है नीचे एक्सटर्नल सेगमेंट लेंथ, तो अगर इस पे हम क्लिक करेंगे तो बाहर जो भी सिम है उसका मेजरमेंट दिखाई देने लगेगा। तो अब इसके नीचे है इंटरनल सेगमेंट लेंथ, इस पे हमने क्लिक किया तो पैटर्न पे किसी तरह का कोई बदलाव नहीं हुआ है क्योंकि हमने इंटरनल कोई लाइन खींच ही नहीं रखी है। अगर हमने पीस के अंदर किसी भी तरह की डी ड्राफ्ट टूल से लाइन खींच रखा होता तो उसकी भी लेंथ यहाँ पे दिखाई देने लगता। और अब उसके नीचे सबसे नीचे टेक्सचर्स, तो अगर हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमने जो थ्री डी पे कपड़े पहनाए थे उसका कलर पसंद किया था तो वह यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। I hope आप इस ऑप्शन को सही से समझ गए होंगे। तो आप इस तरह से पैटर्न के अंदर की सारी डिटेल्स देखने के लिए आप डिस्प्ले पे जाकर टिक लगा दीजिए और पैटर्न के अंदर की वो सारी डिटेल्स दिखाई देने लगेंगी। तो अब डिस्प्ले के बगल में है टूल्स, तो इस पर भी क्लिक करके हम देख लेते हैं कि क्या होता है। तो हम टूल्स पे जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ पे दो तीन ऑप्शन खुल जाते हैं, जैसे कि select, zoom, show all piece. तो ये एकदम सिंपल से ऑप्शन है, इन्हें कुछ बताने की ज़रूरत है नहीं। जिस तरह से हमारे पीडीएस में है वही ये ऑप्शन है। जैसे कि जूम करेंगे तो बड़ा हो जाएगा, शो ऑल पीस अगर पैटर्न हमारे दूर दूर पड़े हुए हैं और शो ऑल पीस पे क्लिक किया तो सभी दिखाई देने लगेंगे। अरेंज पीस यानी कि दूर दूर है तो अरेंज पीस करेंगे तो वो आ करके एक जगह पे रख जाएंगे। तो टूल्स में सिर्फ यही ऑप्शन है। और अब टूल्स के बगल में है व्यू का ऑप्शन, हमने इस पर क्लिक किया तो तीन ऑप्शन ओपन हुए हैं, जैसे कि full path in title bar और दूसरा है application name in title bar और तीसरा है टूल बार। तो टूल बार पे टिक लगा हुआ है इसलिए इसका टूल बार दिखाई दे रहा है। इसका टूल बार यही है जिस पे फाइल दिखाई दे रही है, एरो के आइकन दिखाई दे रहा है और मैग्नीफाई का आइकन दिखा रहा है। यही इसका टूल बार है। अगर ये टिक नहीं लगा हुआ होता तो ये टूल बार दिखाई नहीं देता। और अगर हम इन दोनों ऑप्शन पे भी टिक लगा देते हैं तो ऊपर जो टाइटल बार है वहाँ पे एप्लीकेशन का नाम दिखाई देने लगेगा और हमने यह पैटर्न किस फोल्डर से उठाया है, कहाँ से लिया है, वह चीज़ भी वहाँ पे दिखाई देने लगेगी। तो चलिए हम इस पे भी टिक लगा के आपको दिखा देते हैं। तो यह हमने तीनों ऑप्शन पे टिक लगा दिया है और अब आप यहाँ टाइटल बार पे देख सकते हैं एप्लीकेशन का नाम भी दिखाई दे रहा है और यह पैटर्न किस फोल्डर से उठाया गया है वह भी दिखाई दे रहा है और पैटर्न का नाम भी दिखाई दे रहा है। तो इसी के बगल में एक ऑप्शन मिल जाता है हेल्प। तो अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस सॉफ्टवेयर से जुड़ी हुई तमाम जानकारी देखने को ऑफलाइन मिल जाती हैं और अगर ये आपका पीसी इंटरनेट से जुड़ा हुआ है तो सीधे ओपीटेक्स की वेबसाइट से जुड़ जाता है, वहाँ से भी तमाम जानकारियाँ सॉफ्टवेयर से रिलेटेड मिल जाती हैं। तो गाइस अब इस सॉफ्टवेयर की सारी जानकारी कंप्लीट हो गई है और अब हम इस सॉफ्टवेयर को क्लोज करेंगे और दूसरे सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे जिसका नाम है रनवे व्यूअर, और देखते हैं कि इस सॉफ्टवेयर से हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो गाइस मैं इस पर डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूं। तो यह मैंने इस पर डबल क्लिक किया और कुछ इस तरह से ये ओपन हो गया है, लेकिन इस पर किसी तरह का कोई ऑप्शन नहीं है पैटर्न सेलेक्ट करने के लिए। तो इसी तरह से हमारे व्यूअर्स जैसे ये सॉफ्टवेयर ओपन करते होंगे तो उन्हें कुछ इस तरह से दिखाई देता है और उन्हें लगता है ये किसी काम का नहीं है और बंद कर देते हैं। तो यह काम का तो है लेकिन हमें पता ही नहीं है यह किस तरह से काम करता है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ ये किस तरह से काम करता है। तो पहले मैं इसके लिए कुछ काम तैयार करता हूँ, फिर इसको चलाकर दिखाता हूँ।
तो पहले मैं एक नया फोल्डर बना लेता हूँ ताकि इसके लिए उसी में काम तैयार किया जाए, फिर इसको चला के देखा जाए। तो यह मैंने एक नया फोल्डर बना लिया है और इसके लिए काम कहाँ से तैयार करना है वह मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए मैंने पीडीएस अपना खोल रखा है और थ्री डी मॉडल पे मैंने ये पीस को चढ़ा रखा है। तो इसी मॉडल के ऊपर एक ऑप्शन मिल जाता है सेव क्लॉथ और सेव मॉडल का। अगर हम यहाँ से सेव क्लॉथ या सेव मॉडल कर लेते हैं तभी जा कर के हम उस रनवे व्यूअर पे इसे देख सकते हैं। तो यह मैं इसे उसी फोल्डर पे सेव कर देता हूँ जो मैंने अभी नया फोल्डर बनाया था। यह मैंने सेव क्लॉथ को उसी फोल्डर पे सेव कर दिया है। अब दोबारा से क्लिक करके सेव मॉडल को भी मैं उसी फोल्डर पे सेव कर देता हूँ। मैंने फिर से सेव मॉडल पे क्लिक किया और डेस्कटॉप पे गया और जहाँ पे वो फोल्डर है उसी को सेलेक्ट किया और उसी के अंदर यह भी मैंने सेव कर दिया है। और अब इस पीडीएस को मिनिमाइज करते हैं और उसी फोल्डर के पास चलते हैं। तो अब हम आ गए हैं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे और नए फोल्डर को ओपन कर लिया है और यहाँ पे दो फाइलें सेव हैं। तो अब हम दोनों फाइलों को बारी-बारी से क्लिक करके ओपन करके देखेंगे। तो यह मैंने पहली वाली फाइल पे डबल क्लिक किया है तो यह ओपन हो रहा है और यह कुछ इस तरह से रनवे व्यूअर पे ओपन हो गया है। रनवे व्यूअर के अंदर ओपन करने का कोई ऑप्शन नहीं था, लेकिन जब उसके लिए फ़ाइल तैयार हो जाती है तो हम डायरेक्ट फाइल पे क्लिक करते हैं और रनवे व्यूअर के थ्रू वह फाइल ओपन हो जाती है। तो यह हमने सेव क्लॉथ किया था, इसलिए कपड़ा बस सेव हुआ है, मॉडल इसके अंदर नहीं दिखाई दे रही है। अगर हम सेव मॉडल करते तो मॉडल दिखाई देती। तो चलिए चलते हैं दूसरी फाइल को ओपन करते हैं, वो किस तरह से दिखाई दे रही है। और अब मैंने दूसरे फाइल पे भी डबल क्लिक कर दिया है और यह भी ओपन हो रही है। तो अब आप देख सकते हैं मॉडल के साथ क्लॉथ भी सेव है और मॉडल भी सेव है। अब आप इस तरह से जूम इन जूम आउट करके लेफ्ट राइट करके ड्रेस को देख सकते हैं। तो रनवे व्यूअर का काम यही था। इस तरह से अगर हम सेव रखते हैं तो रनवे व्यूअर पे चलाकर देख सकते हैं। इसका नाम है रनवे व्यूअर, रनवे मतलब चलाना। तो इसी तरह से रनवे व्यूअर का मतलब यही होता है, इसे चला करके देखने के लिए यह सॉफ्टवेयर बनाया गया है। बाकी इसमें आगे चल के क्या अपडेट किया जाए कुछ पता नहीं है। I hope आपको दोनों सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपका कुछ डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे कोई नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.